बारिश के टाइम पे बहुत सारे इन्फेक्शन हो जाते हैं और बहुत सारे लोग बहुत सारी परेशानियों से जूझ रहे होते हैं, राइट। बहुत सारी बीमारियाँ आ जाती हैं बारिश के टाइम पे। तो मैं आज आपको ऐसी चीज़ बताने वाली हूँ जिसको खाने से आपकी बहुत सारी परेशानियों से आपको छुटकारा मिल जाएगा। जो आपका जोड़ों का दर्द है वो ठीक हो जाएगा, सर्दी खांसी, इम्यूनिटी बूस्ट हो जाएगी, बहुत सारी चीज़ों में आपको आराम मिलेगा। और उस चीज़ का नाम है घी। जी हाँ, घी के साथ ऐसा क्या मिला के खाएँ जिससे आपकी बीमारी छू मंतर हो जाएगी, बहुत सारी परेशानियाँ, बहुत सारी बीमारियाँ आपकी गायब हो जाएँगी। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊँगी इसी वीडियो में, तो प्लीज़ कंटिन्यू वॉच कीजिएगा। <laughs> वीडियो को पूरा देखिएगा और स्किप कर करके बिल्कुल मत देखिएगा। तो वेलकम माय न्यू ब्लॉग्स, मैं हूं महक, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे स्वागत करती हूं गाइस। और आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूं बहुत ही अच्छा रिजल्ट देने वाला नुस्खा, तो आप लोग मेरे साथ बने रहिएगा। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि घी में ऐसा क्या मिला के खाएंगे कि आप हेल्दी रहेंगे। जी हाँ, काली मिर्च। अब काली मिर्च को कैसे खाना है, कितना खाना है और इसे कौन-कौन सी बीमारियां ठीक होंगी, घी और काली मिर्च को साथ में मिला के खाने से आप कौन-कौन सी परेशानियों से छुटकारा पा सकते हैं, आज मैं इन्हीं सारी चीज़ों पे बात करूंगी। एंड गाइस आपको बता दूं कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आप मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा नहीं बने हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बनने के लिए। एंड अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। तो गाइज आज का वीडियो जो है अब स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला फायदा जो है काली मिर्च और घी साथ में खाने का, वो है जोड़ों का दर्द ठीक होगा। जी हाँ, बात करूंगी जोड़ों के दर्द की। जी हाँ, जोड़ों का दर्द बहुत ही ज्यादा तकलीफ देने वाला होता है भाई, जिनको ये दर्द होता है उनसे पूछो कि कितनी परेशानी का सामना करना पड़ता है, उठना बैठना चलना सब मुश्किल हो जाता है। तो जोड़ों का जो दर्द है वो सही होगा अगर आप घी और काली मिर्च साथ में मिला के खाते हैं तो। अब कितना खाना है ये भी बता देती हूँ। एक चम्मच आपको घी ले लेना है और आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर ले लेना है, दोनों को वेल मिक्स करना है, देन आपको खा लेना है। तो आपके जोड़ों का दर्द भी गायब होगा और अगर आपके जोड़ों में स्वेलिंग है तो वो भी गायब हो जाएगी, यानी कि सूजन है वो भी गायब हो जाएगी। तो आप जोड़ों के दर्द से राहत पाएंगे। और सर्दी खांसी, जी हाँ, बहुत सारे लोगों को सर्दी खांसी हो जाती है, बहुत सारे लोगों को जुकाम हो जाता है, बारिश के मौसम में इन्फेक्शन हो ही जाता है, राइट। तो आप घी के साथ काली मिर्च मिला के खाएंगे तो आपकी जो सर्दी खांसी है ये भी गायब हो जाएगी और आपका इम्यूनिटी भी बूस्ट होगा। यस, तो आपके पेट से संबंधित बहुत सारी परेशानियों से आपको छुटकारा मिल जाएगा अगर आप घी के साथ काली मिर्च मिला के खाएंगे तो आपका इम्यूनिटी बहुत ही अच्छा हो जाएगा। आपके आंखों के लिए भी ये बहुत ही अच्छा है गाइस। अगर आपको आंखों की प्रॉब्लम है, आपको कम दिखाई देता है, आपकी आंखों की रोशनी भी बढ़ती है अगर आप काली मिर्च और घी साथ में खाते हैं तो, मिक्स करके खाते हैं, ओके, अलग-अलग नहीं। <laughs> और आपकी आंखों की रोशनी कैसे बढ़ेगी, आप घी को ले लीजिए, अपने तलवों पे, पैरों के तलवों पे बढ़िया से मालिश कीजिए और आप देखेंगे कि आपकी आंखों की रोशनी कैसे इंक्रीज होती है, आपको कितना ज़्यादा बेनिफिट मिलता है। ये कंटिन्यू करना पड़ेगा, एक से दो बार करने में आपको फायदा नहीं मिलेगा, इस चीज़ को आपको कंटिन्यू करना पड़ेगा तभी आपको इसका फायदा दिखेगा। कम से कम डेढ़ से दो महीने, ये नहीं कि आपने चार दिन पाँच दिन कर लिया फिर आप बोलोगे नहीं फायदा नहीं हो रहा है, तो ऐसे नहीं होता है गाइस।
एंड आपका जो ब्लड शुगर है वो भी कंट्रोल में रहेगा। बहुत सारे लोगों को ब्लड शुगर का प्रॉब्लम होता है, राइट, और बहुत सारी परेशानियां हो जाती है उसकी वजह से। तो आपका जो ब्लड शुगर है वो भी बहुत ही अच्छा रहेगा, कंट्रोल में रहेगा, और अगर नहीं है तो होगा भी नहीं। <laughs> और गाइस आपका हार्ट बहुत ही ज़्यादा हेल्दी रहेगा। जो आ, कहना चाहिए ना, ब्लड सर्कुलेशन है, ब्लड सर्कुलेशन अगर आपका अच्छा होता है तो हार्ट भी आपका अच्छा ही होता है। तो अगर आपका भी ब्लड सर्कुलेशन सही नहीं है, आपके हार्ट में प्रॉब्लम है, अगर आपके हार्ट में प्रॉब्लम नहीं भी है तो आएगी भी नहीं अगर आप घी और काली मिर्च का सेवन करते हैं तो। बस एक मात्रा होनी चाहिए, ये नहीं कि आप फिर फ़ायदा देने वाला है तो बहुत सारी मात्रा में खा लो तो फिर आपको नुकसान कर दे। आपको एक चम्मच घी में आधा चम्मच kali mirch पाउडर लेना है, दोनों को वेल मिक्स करके खाना है। अगर छोटा बच्चा है तो उसको थोड़ी मात्रा में देना है, आधे चम्मच से भी कम, ओके, ताकि नुकसान नहीं करे। तो गाइस बहुत सारी परेशानी अगर आपके शरीर के किसी भी अंग में स्वेलिंग है तो आपको उससे भी छुटकारा मिल जाएगा। आपकी स्किन भी अच्छी होगी, आपके हेयर्स भी अच्छे होंगे और आईज तो अच्छी होंगी ही, मैंने आपको बताया ही। तो अगर ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता है ना तो बहुत सारी बीमारियां ऑटोमेटिक ही आपसे दूर हो जाती हैं, राइट। तो आपका हार्ट भी अच्छा रहेगा और आप बहुत सारी परेशानियों से छुटकारा पा लेंगे। तो गाइस आज का वीडियो मैं यहीं पे फिनिश करती हूँ। बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट हैं घी और काली मिर्च साथ में खाने के, तो एक बार आप भी ट्राई कीजिएगा, घी और काली मिर्च को खाइएगा और फिर मुझे बताइएगा कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके कि आपको कितना ज़्यादा फ़ायदा हुआ है और आप कितना ज़्यादा हेल्दी रहते हैं जब आप ये कंटिन्यू करेंगे। तो आज का वीडियो मैं यहीं पे फिनिश करती हूँ। कल मैं फिर मिलूंगी आपसे एक नए नॉलेज के साथ, तो तब तक के लिए है बाय बाय।